नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में भी बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारी आपको देखने को मिलेगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि कोई भी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो शुरुआत करेंगे हम सबसे पहले, अब बिना पंजीकरण कर सकेंगे प्रवेश, निर्देश जारी। हिमाचल प्रदेश सरकार ने राज्य की सीमा के अंदर दाखिल होने को लेकर संशोधित निर्देश जारी कर दिए हैं। राज्य आपदा प्रबंधन सेल की ओर से जारी नए आदेशों के अनुसार किसी भी व्यक्ति को हिमाचल की सीमा के अंदर दाखिल होने के लिए अब पंजीकरण करवाने की आवश्यकता नहीं रहेगी। हालांकि क्वारंटीन व्यवस्था स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी आदेशों के तहत ही होगी। सरकार ने स्पष्ट किया कि अगर कोई भी व्यक्ति हैवी कोविड नाइन्टीन केस वाले शहरों यानी कि रेड जोन से हिमाचल की सीमा के अंदर दाखिल होता है तो उसे इंस्टीट्यूशनल यानी कि संस्थागत क्वारंटीन किया जाएगा। सामान्य शहरों से हिमाचल के अंदर आने वाले लोगों को अगले दस दिन के लिए होम क्वारंटीन होना पड़ेगा। निर्देशों में यह भी स्पष्ट किया गया है कि संस्थागत या होम क्वारंटीन का नियम उन लोगों पर लागू नहीं होगा जो अपने साथ कोविड नाइन्टीन रिपोर्ट लेकर आएंगे। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। विश्वविद्यालय की रजिस्ट्रेशन माइग्रेशन शाखा ऑनलाइन, हजारों छात्रों को राहत। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की रजिस्ट्रेशन माइग्रेशन शाखा से संबंधित कार्यों के लिए छात्रों को अब ऑनलाइन सुविधा मिलेगी। शाखा को ऑनलाइन कर दिया गया है। रजिस्ट्रेशन की दो हज़ार उन्नीस में ऑनलाइन की गई प्रक्रिया के बाद अब माइग्रेशन में भी और जो माइग्रेशन है वो भी ऑनलाइन अब की जा सकेगी। छात्रों को एक कॉलेज से दूसरे कॉलेज या संस्थान में माइग्रेशन करवाने के लिए कॉलेज और विश्वविद्यालय के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। छात्र शाखा के बनाए गए पोर्टल को खोलकर इसमें उपलब्ध फॉर्म भरेंगे और निर्धारित फीस अदा करने पर उसे एक दिन में माइग्रेशन मिल जाएगी। विश्वविद्यालय ने फिलहाल माइग्रेशन के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए एक सप्ताह का समय दिया है, इसलिए इन मामलों को निपटाने में अभी कुछ समय लगेगा, लेकिन आने वाले दिनों में छात्रों को आवेदन करने पर एक दिन में ही माइग्रेशन मिलना शुरू हो जाएगी। तो इसके लिए आपको आवेदन कौन सी वेबसाइट पर जाकर करना होगा, तो W W dot R M E dot H P U dot Shimla dot in पर जाकर आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए जो फीस निर्धारित की गई है वो पाँच सौ रुपये फीस निर्धारित की है, जो कि ऑनलाइन ही जमा हो जाएगी। इस संबंध में अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो ये टोल फ्री नंबर दे रखा है, इस पर आप जानकारी ले सकते हैं। रोजाना आने वाले सौ से डेढ़ सौ छात्रों को ऑनलाइन सुविधा के शुरू होने से राहत मिलेगी। वे घर से आवेदन कर रजिस्ट्रेशन माइग्रेशन करवा सकेंगे। कॉलेज से वेरिफिकेशन, शाखा से अप्रूवल ऑनलाइन ही हो जाएगी। दोनों कॉलेजों की सहमति भी ऑनलाइन मिल जाएगी। देखिए, जो कॉलेज आप किसी और संस्थान में माइग्रेट, माइग्रेशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए जो सुविधा फिलहाल आपको दी जा रही है, लेकिन इंटर यूनिवर्सिटी माइग्रेशन की अभी सुविधा नहीं मिलेगी। इंटर यूनिवर्सिटी माइग्रेशन के लिए छात्रों को यूनिवर्सिटी में ही आवेदन करना पड़ेगा, अन्य विश्वविद्यालय से कनेक्टिविटी ना होने के कारण और ऐसे छात्रों की संख्या कम होने से ये सुविधा फिलहाल नहीं मिलेगी।
बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। हिमाचल में पांच जगह बनेंगे 50-50 बिस्तर वाले मेक शिफ्ट अस्पताल। तो कौन से पांच जिलों में ये बनेंगे? कोरोना संक्रमितों की बढ़ती संख्या देखते हुए सरकार ने प्रदेश में पांच जगह 50-50 बिस्तरों वाले मेक शिफ्ट अस्पताल बनाने का फैसला लिया है। शिमला, नालागढ़, टांडा, नाहन और ऊना में प्री फैब्रिकेटेड अस्पताल बनेंगे। इसे वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद भारत सरकार कम समय में तैयार कर, कर लेगी। ये संस्थान भविष्य में अन्य जगह भी स्थापित होंगे। बुधवार को विधानसभा सदन में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने ये जानकारी दी। इसके अलावा देखिए अब क्वारंटीनियम, तो जो पॉजिटिव मरीज हैं दस दिन बाद अगर उनमें लक्षण नहीं दिखाई देते हैं तो बिना टेस्ट किए उन्हें सात दिन के लिए होम क्वारंटीन भेजा जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार कोरोना के बढ़ते हुए मरीजों के इलाज को तैयार है। आईसीयू, वेंटिलेटर की पर्याप्त व्यवस्था है। हिमाचल में अठतीस सौ एक्टिव केस हैं, सोलह सौ पचपन लोग होम आइसोलेट हैं। सभी विधायक तय करें कि एक हफ्ते के लिए होम आइसोलेशन को लेकर जनता को जागरूक करेंगे। सीएम ने कहा कि प्रदेश में दुर्भाग्यवश मृत्यु दर में बढ़ोतरी हुई है। बहुत से लोग जांच नहीं करवा रहे हैं, वे तब आ रहे हैं जब देरी हो रही है, इससे मौतें हो रही हैं। इसके अलावा देखिए बार भी खोल दिए जाएंगे। अब पच्चीस मार्च से कोरोना के कारण लॉकडाउन के साथ ही प्रदेश में बार भी बंद कर दिए गए थे। करीब छः महीने बाद प्रदेश में तय नियम कायदों के साथ बार खुल जाएंगे। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इस संबंध में गाइडलाइंस जारी की थी। वहीं जल्द ही अब हिमाचल में होटल भी पूरी तरह से खोल दिए जाएंगे। सरकार ने कैबिनेट मीटिंग में टूरिस्ट के लिए कोरोना की टेस्ट रिपोर्ट और बुकिंग वाले नियम खत्म कर दिए हैं। अब कोई भी प्रदेश में आ जा सकता है। तो आज की वीडियो में इतना ही, और आप अपनी राय जरूर दीजिएगा कि जो भी जो फैसले जो सरकार अब ले रही है इससे आप कितने सहमत हैं। तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope ये सारी जानकारी आपको महत्वपूर्ण लगी होगी, तो इस जानकारी को अन्य लोगों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक भी जरूर कीजिएगा। और अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, कोई भी महत्वपूर्ण अपडेट आपसे मिस ना हो। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।